Principles of Animal Ecology lecture 171। Topic है moist temperate conifer forest ecosystem. जिसे कि नाम से ज़ाहिर हो रहा है मॉइस्ट मींस के इसमें जो है वो वाटर क्वांटिटी जो है वो ज़्यादा है। टेम्परेट जो है वो कूलर रीजन, ये उस लैटिट्यूड पे वाक़ है जो कि ऑलरेडी जहाँ पे टेम्परेचर जो है वो लो होता है। कॉनिफर्स जो है वो हमेशा जिम्नोस्पर्मिक प्लांट्स हैं और जो है ऑलमोस्ट एवरग्रीन टॉल ट्रीज़ हैं और जिनके ऊपर कोन्स लगती हैं। ये फॉरेस्ट जो हैं वो हमारे नॉर्दर्न एरियाज़ में पाए जाते हैं, जिसमें कि सदर्न रीजन ऑफ कागान है, सदर्न नीलम वैली है, southern and eastern side of Azad and Jammu Kashmir है। ये जो इकोसिस्टम है कॉनिफर्स फॉरेस्ट का माउंटेन्स के ऊपर, जो स्टार्ट है इसका ऑलमोस्ट थ्री थाउजेंड मीटर उससे होता है ऊपर, यानी कि थ्री थाउजेंड मीटर से ऊपर की जो रेंज है वो वहाँ पे ये वाले फॉरेस्ट पाए जाते हैं। यहाँ पे विंटर में भी रेनफॉल है और समर में भी रेनफॉल है। विंटर की जो रेनफॉल है उसकी जो वजह है वो मेडिटरेनियन क्लाउड्स जो कि वेस्ट साइड से आते हैं और यहाँ पर बारिश बरसाते हैं। विंटर सीज़न के अंदर ये यहाँ पर प्रेसिपिटेशन का बायस बनते हैं। ये प्रेसिपिटेशन जो है वो जब ये मेल्ट होती है समर के अंदर तो ये पानी जो है वो दरियाओं और नदी नालों में से होता हुआ हमारे पास जो दो मेन डैम्स हैं जिसमें मंगला और तरबेला डैम है, उसके जो है ये वाटर सोर्स है, उसका जो रिजर्वायर है ये वहाँ आते हैं। और उसके बाद ये मंगला और तरबेला डैम जो है हमारी इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन के अंदर जो है वो एक बेसिक और जो है वो बैकबोन की हैसियत रखते हैं। अब चूँकि ये जो फॉरेस्ट हैं इसमें जो ज़मीन है उसके ऊपर बहुत सारे जो है वो लीव्स जो है वो गिर जाते हैं और सिर्फ एक अपर स्टोरी नहीं है ट्रीज़ की, बल्कि जो है वो नीचे भी श्रब्स भी, हर्ब्स भी, ग्रासेस भी, एक अंडर कवर भी जो है वो पाया जाता है। लिहाजा जिस वक्त पानी जो है वो टॉप लेयर से अगर जो है वो आ रहा है तो इन जो है वो अंडर कवर की वजह से वहाँ से जो है वो स्लो हो जाएगा उसकी मूवमेंट और बहुत सारा पानी जो है वो सॉइल के अंदर डिपॉजिट हो जाएगा। रूट्स जो हैं वो ट्रीज़ की उसको होल्ड कर लेंगी। इस तरह जो है ये एक मॉडरेट जो है वो अमाउंट ऑफ जो है वो वाटर वहीं पर जो है वो एब्जॉर्ब हो जाता है। ये जो वेजिटेशन है फॉरेस्ट, इसका मतलब है कि वो जो है वो डेंस जो है वो वेजिटेशन है और इसमें जो है जो पहाड़ी सिलसिला या जो माउंटेन रेंजेस जो हैं वो अबव टू थाउजेंड मीटर्स से बुलंद होती है, वहाँ पे यही प्रेसिपिटेशन जो है वो स्नो और जो है वो आइस की फॉर्म में जो है सर्दियों में जम जाती है। तो लिहाजा ये वाले हिस्से जो हैं वो हमें जो है वो बर्फ़ानी या बर्फ़ से ढके हुए सर्दियों में नज़र आते हैं। जैसे मरी और गलियात और इससे आगे चले जाएं तो वहाँ पे जो है वो सर्दियों में जो है वो बर्फ़ से और शदीद ठंड की सूरत हाल नज़र आती है।
समर में भी इन फॉरेस्ट के अंदर जो है वो प्रेसिपिटेशन होती है और इसकी वजह जो है वो मानसून की जो हवाएं हैं जो कि ईस्ट साइड से चलती हैं वो बारिश जो है वो कॉज करती हैं। अब अगर जो है वो फॉरेस्ट कैनोपी जो है या फॉरेस्ट वहाँ पे डेंस हैं तो फिर जो है वो वाटर वहाँ से स्लोली जो है नीचे टॉप लेयर को जो है वहाँ से नीचे की तरफ आएगा। लेकिन अगर हम इन फॉरेस्ट को जो कि अब हमारी एक्टिविटी जो है वो उसकी वजह से फॉरेस्ट जो है या डिफॉरेस्टेशन की एक्टिविटी की वजह से आहिस्ता आहिस्ता ये फॉरेस्ट जो है वो कम होते जा रहे हैं, लिहाजा ये ना सिर्फ टॉप लेयर को, टॉप सॉइल लेयर को जो है वो नुकसान पहुंचाएगा, उसको जो है वो साथ लेके नीचे चला आएगा, बल्कि जो है वो जो सॉइल है जो वो नेकेड हो जाएगी, उसको जो है वो उसका टेम्परेचर है वो राइज कर जाएगा और इसका जो है वो नेगेटिव इम्पैक्ट होगा हमारे इकोसिस्टम के ऊपर। अब इस जो है चूँकि इस फॉरेस्ट में जो है वो अंडर कवर भी है, लिहाजा वो जो पानी है और जो एक मॉडरेट टेम्परेचर है वो बहुत सारे वहाँ पे जो पाए जाने वाले माइक्रोब्स हैं उनको जो है वो एक्टिवेट कर देता है। तो वो डीकम्पोजिशन जो है वो जो फॉरेस्ट फ्लोर के ऊपर जितनी भी जो है वो मटेरियल पड़ा हुआ है उसको जो है वो डिकम्पोज करना शुरू कर देता है। तो डिकम्पोजिशन की वजह से न्यूट्रिएंट्स जो कि बाइंडेड फॉर्म में प्रेजेंट हैं वो रिलीज़ होंगे और दोबारा जो है वो सॉइल में चले जाएंगे। इस तरह वो दोबारा जो है इन ट्रीज़ को, इन फॉरेस्ट को जो है वो और या दरख्तों को जो है वो मिलेंगे। इस तरह एक सर्कुलेशन जो है वो होगी न्यूट्रिएंट्स की अमंग द सॉइल और अमंग द ट्रीज़. तो जो ये वाले फॉरेस्ट हैं उनमें जो न्यूट्रिएंट जो है या ह्यूमस है वो ज़्यादा अमाउंट में पाया जाता है। और ये जो अंडर कवर है ये जो पानी है उसको भी जो रन ऑफ है या उसको भी जो है तेज़ी से गुजरने से जो है वो रोकता है। कॉनिफर्स फॉरेस्ट में जो जो कॉनिफर्स की जो ट्रीज़ हैं उनका जो रूट सिस्टम है उसमें जो है सबसे एक इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि उनकी रूट्स जो है वो माइको राइजा के साथ जो है वो डेवलप करती हैं, एक एसोसिएशन डेवलप करती हैं। माइकोराइजा जो है वो इसे न्यूट्रिएंट्स लेता है और इसको वाटर सप्लाई करता है। तो ये फॉरेस्ट जो है नॉर्दर्न साइड के ऊपर जो है वो रिच बायोडाइवर्सिटी रखते हैं, लेकिन सदर्न स्लोप्स जो हैं जहाँ पे कि सनलाइट ऑलमोस्ट जो है वो डायरेक्ट आती है और जो है वहाँ पे वो डिफॉरेस्टेशन की वजह से वहाँ पे कम फॉरेस्ट कवर है, तो वहाँ पे जो है टेम्परेचर जो है वो राइज हो जाता है। यहाँ जो फॉरेस्ट में चूँकि बायोडाइवर्सिटी ज़्यादा है, हमें बहुत से बैक्टीरिया, बहुत से फंजाई, स्नेल, स्लग्स, में मिलीपीड्स हैं, स्पाइडर्स हैं, ईयरवर्म्स हैं, टर्माइट्स हैं, आंट्स हैं, बीटल्स हैं, बग्स हैं, टोड्स, लिजर्ड्स और बहुत सारे जो है वो वैरायटी ऑफ।
एक एनिमल लाइफ जो है वो मिलती है। और ये तमाम के तमाम जो है इस इकोसिस्टम के लिए बेनिफिशियल हैं, क्योंकि ये जो बैक्टीरिया या स्नेल्स वगैरह हैं ये ज़मीन के अंदर और ज़मीन से बाहर भी निकलेंगे, अर्थवॉर्म्स हैं ज़मीन के अंदर भी होंगे, सॉइल के अंदर भी होंगे, सॉइल से बाहर भी निकलेंगे। इस तरह ये जो है वो उस सॉइल के कॉन्टीन्यूसली एक इरिगेशन जो है वो प्रोवाइड करते हैं। प्लस बैक्टीरियल एक्टिविटी है, फंजाई है या बाकी जो, जो वहाँ पे पाए जाने वाले ऑर्गेनिजम्स हैं वो जो सॉइल की फर्टिलिटी है और कन्वर्जन है ऑर्गेनिक डेब्रीज की टू न्यूट्रिएंट्स जो है उसको हेल्प आउट करते हैं। इस तरह ये जो फॉरेस्ट हैं वो जो है वो एनरिच होते हैं कि वहाँ पे अगर सीडलिंग्स जो हैं वो गिर जाएं तो उस मॉइस्ट सॉइल की वजह से वो सीडलिंग्स जो हैं वो दोबारा ट्रीज़ के अंदर जो है वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो बढ़ते चले जाएं अगर उनको टाइम जो है वो मिले। और यही ह्यूमस जो है वो इस की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी को जो है वो इंक्रीज़ कर देता है। ये जो जो विंटर या समर में जो वाटर जो है वो जो सब स्नो पिघलती है और वाटर जो है वो इस सॉइल से होता हुआ नीचे की तरफ आता है, तो वो ना सिर्फ सॉइल में एब्जॉर्ब होता है, उसके नीचे पेनिट्रेट कर जाता है, बल्कि साथ में जो सब सॉइल वाटर लेवल है उसको रेज कर देता है। इसकी वजह से जो है वो बहुत सारी जो ऐसी जगहें जहाँ पे कि क्रैक्स पड़े हुए हैं, जो थोड़ी सी नरम जगह है, वहाँ से ये जो सब सॉइल का जो वाटर है वो एज अ स्प्रिंग जैसे वो एक झरना सारा एक जो है वो फूट पड़ता है। अब वो एक झरना वहाँ से ज़मीन से खुद ब खुद जो है वो फूटा है, वो जो है स्प्रिंग जो है वो आगे चल के एक नए पानी हमेशा अपना खुद रास्ता बनाता है, तो वो स्ट्रीम्स और जो है वो नदी नालों की सूरत इख्तियार कर लेता है। इस तरह जो है आपको बड़े खूबसूरत नज़ारे जो हैं यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर जो है वो हमें इस पिक्चर के अंदर जो है वो कॉनिफर ट्रीज़ भी नज़र आ रहे हैं, इसमें जो है वो श्रब्स भी नज़र आ रही हैं, हर्ब्स भी नज़र आ रही हैं, अंडर लेयर पे जो है वो हमें ग्रास भी जो है वो नज़र आ रही है। ग्रास से ज़्यादा ये बेसिकली जो है वो जितनी लीव्स वगैरह जो हैं वो गिरे हुए वो हैं, और जो ट्रीज़ की बिल्कुल जो बॉटम हिस्सा है, जो नीचे वाला है, वहाँ पर हमें जो है वो साथ फंजाई भी एसोसिएटेड नज़र आ रही है। तो ये जो है वो मॉइस्ट टेम्परेट कोनिफर फॉरेस्ट आहिस्ता आहिस्ता जो है वो ग्रेजुअली ड्राई कोनिफर्स फॉरेस्ट के अंदर जो है वो चेंज हो जाते हैं। और ये जो इकोसिस्टम है जिसमें न्यूट्रिएंट्स का जो है वो एक सर्कल है, जिसमें प्लांट्स जो हैं वो अपना रोल प्ले कर रहे हैं, जिसमें जो वाटर है, जिसमें जो मौसम है वो अपना रोल प्ले कर रहा है। ये एबायोटिक कंपोनेंट्स हैं और जो प्लांट्स हैं और जो एनिमल्स हैं वो बायोटिक कंपोनेंट्स हैं, वो आपस में एक दूसरे के साथ एडजस्टेड हैं। वो वो वहाँ पर जो है उनकी एक कम्युनिटी है, उनका एक जो है हैबिटेट है, उन्होंने वहीं पे रहना है, वहीं पे जो है वो एक लाइफ साइकिल जो है वो उनका चलना है।
तो ये जो है moist conifers temperate coniferous forest जो हैं one of the worth seeing जो है वो एरियाज़ हैं पाकिस्तान में जो है टूरिज़्म के हवाले से, इवन लोकल टूरिज़्म के हवाले से कि लोग यहाँ पर जाना जो है वो पसंद करते हैं, कूलर एरियाज़ हैं। लेकिन जो है जब आप इन जंगलात को काट देंगे या थिन कर देंगे तो फिर जो है ये खूबसूरत नज़ारे हमारे लिए आहिस्ता आहिस्ता जो है वो कम होते चले जाएंगे।